नमस्कार गोरकपूर न्यूज में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ पुझा वर्मा आगे बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर गोरकपूर न्यूज के सरप्रायो जक है मठकू मंगलम तावर गोलगर गोरकपूर एक महिले डॉक्टर ने मरीज की दिलिवरी के नाम पर परिचनों से लिए 7000 रुपया घूस वीडियो हुआ वा वाईरल मामला जिला महिला चिकिस साले का जिला महिला चिकिस साले के प्रमुक अधिक्षक ने कहा वीडियो का लिया गया है संग्यान महिला डॉक्टर पर कारिवाई के लिए शासन को लिखा गया है पत्र मांगा गया है स्पस्ट्रिकरन जबकि ओटी स्टाफ पर कारिवाई पर हुए मौन गोपालपूर गाउं में एक व्यक्ति ने पती वा पत्नी को मारी गोली मामला पे प्राइस हाना छेत्र का मौकी पर पहुची पुलेस ने आरोपी व्यक्ति को लिया हिरासत में खट्ता में प्रियोक तमन्चा वकार किया बरामद स्पी नौट ने कहा गायलों को इलाज के लिए मेटल कॉलेज में करवाय गया है भरती तहरीर मिलने के बाद की जाएगी आदिकी कारवाही सुरज को निस्त बास निरक्षन ग्रेह का जनपद नियाधीस वा स्पी सिटी ने किया निरक्षन कमरों के लिए तलासी तलाशी में पाये गए मोवाईल, चार्जर, कडा, नशीला, प्रदार्थ, जनपद नियाधीस ने जाच के दिये निर्देश मुक्ही बंडरियोगी आदित नाथ ने गुरिक नाथ मंदिर में गायों को गुरवा चना के लाकर किया सर्विलांस सेल की टीम ने खोए हुए 16 लाक रुपए के 111 स्मार्टफोन वा एक टेबलेट को किया बरामद स्पी सिटी कृष्ण कुमार विश्णोई के मौजूद की में पुलिस लाइन में मोवाईल स्वामियों को उनका मोवाईल किया गया सुपुर्द खोया हुआ मोवाईल पाकर लोगों ने गुरखपुर सर्विलांस स्टीम को दिया धन्यवाद बासगाओ तहसील पर सीडियो संजे कुमार मीना की अधिक्स्ता में जनपदिस्तर ये तहसील समधान दिवसका किया गया आयोजन सीडियों ने पांच प्रायमिय स्कूलों का भी किया निरक्शन कहा एक सब्ता के अंदर सभी मामलों के निस्तारंट के दिये गए हैं नर्देश आजादी की पच्छे तरवे अमरित महस्तों के तहत गुर्यकपूर एर फोर्स स्टेशन द्वारा रामकरताल स्थित नौका विहार के जित्ती पर सुनली शाम के तहत एर फोर्स मुजिकल बैंड ने बांधा शमा महिलाओं और बच्चों ने जम कर मुजिकल बैंड का उठ गुरुक कर रही है एर फोर्स मुजिकल बैंड जनप्रत में एक इनीजी होटल में भोजपूरी महस्तों का किया गया आयजन मुक अतिती शिव प्रताब शुकला ने कहा भोजपूरी को अनसुची में सामिल करने के लिए भारा सरकार से करेंगे मांग भोजपूरी यूपी वा बिहार में सबसे जादा बोली जाने वाली है भाशा संपूर तहसिल समधान दिवस SGM सदर कुलदीप मीना के देख्सता में हुआ साकुसल संपन ये कहा अधिकतर मामले भूमी विवाद वा पुलिस विवाद से आये संबंदित मामलों के निस्तारण के लिए संबंदित अधिकारी को दिये गए है निर्देश महायोगी बाबा लोकनाथ सेवा समिती द्वरह दुर्गाबारी प्रांगन में त्रिकाल दर्सी महायोगी बाबा लोकनाथ का हरसुलास के साथ मनाए गया जनमोस सौक कहा भक्तों से बाबा कहते थी जब तुम्हें कोई कस्च हो तो मुझे स्मरन करो मैं उसे करूंगा दू और जन्पद में कल तक बारिस के लिए बना रहेगा मांसून गरज के साथ होगी चिटपुट बारिस जिला अब दविशे सग्य गौतम गुपता ने भी जानकारी अब खबरे विस्तार से जिला महिला चिक साले में एक महिला डॉक्टर ने डिलिवरी के नाम पर मरीज की परिचन से साथ हजार रुपए गूस लिये То इसका वीडियो वाइरल हो गया है जिसके संबंद में जिला महिला चिक साले के प्रमुक अधीक शक एनके सिर्वास्तों ने बताये कि जिला महिला चिक साले में महिला डॉक्टर के द्वारा डिलिवरी के नाम पर पैसा लेनी का वीडियो सामने आया है जिसमें डॉक्टर ने साथ हजार रुपए लिये हैं डॉक्टर से इस पस्ची करण मांगा गया है तथा डॉक्टर के खिलाफ कारवाई के लिए शासन को पत्र लिखा गया है CMS ने बताया कि इस तरह की घटनों को रोकने के लिए मेरे द्वारा हमेशा अस्पटाल का निरक्शन किया जाता है जिससे इस तरह की घटना सामने ना आये प्रतम दिश्टिया मामला सही पाया गया है क्योंकि अस्पताल में डिलिवरी बिल्कुल मुफ्त है पैसा लेना गलत है इस पस्टिकरन आने के बाद आगे की कारवाई की जाएगी जबकि ओटेल स्टाफ की भी इसमें मिली भगत है जो की डॉक्टर के नाम पर पैसा लिया है जिसका वाइरल वीडियो में रंगे हाथ पैसा लेते हुए कैमरे में भी कैद हुआ है जिस पर CMS कारवाई के लिए मौन है अब देखना है कि जिला अस्पताल प्रशासन क्या कारवाई करता है इस संबंद में गुरकपूर न्यूस से बात करते हुए जिला महिला चिकिस साले के प्रमुक अधिक शक एनके सिर्वास्तों ने कहा बाइगा अब कुस्त मतलब स्टाप को तर पर कुस्त हो जाए मैं आपके पाशे लिए आ रहें कि स्टाप को तब कुछ है नहीं हो जाए कर दोड़ गजा सकतर ज Susie आढ़े हम अपते जया है कर दूँअ? द्हार नही कि खात वे हम खे शहरी आढ़े हम अपता रहाल म plea नहीरा चीक्त को स्ध YOURSIT जो चाहत प्रेज़ के बाड़ार सुम्स मत बापी नहीरां चाहती प्रेज남 चाहती जा ओर प्हाती में दीरा झिया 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 झौवलब कार ये तो जानकर आप जाने तो जाने को जाता है इनों को जा रहा है काने माने बुला देले लिए तो कब तक हो जाएगा भी या तो कब तक है आप आप मेरे संजान में यह बात आई थी मनें उसे इस पुस्टी प्रवड भी मांगा है और वीडियो सहीत इस सारा परकव मनें सासल को बेज़ दिया मेरा पुरा प्रियास है मैं जब से इसी पर लगा हूँ कि कहीं तो भी किसी इस्तर पे किसी भी आम्या वाले हमारे क्लाइन को कोई तखलीक नवा मैं सम्ट करके कई बार गाउन लेता हूँ देखता हूँ कि किसी से ऐसे की दिमाड ना हो कहें कि जो सासल के दोरा निसुल्क सिधाय हैं सब उनको निसुल्क मिलती रहां लेकिन कई बार मैंये जूँक्त अबी места मोठ लेकिन के अगर जानकारी कि मुझे जानकारी नहीं मृपई और जैसे ही मिजह सुचना मिलती है तथकाल इसकर ने संग्यान में लेता है, मैं सम्झाद करके इस तल्पन को देखता हूं, अभी जो आप ने चर्चा की, जैसे ही मेरे संग्यान में आया, मैंने इसको साशन को अपर करो, बेच दिया है कि आपसे करवा ही है, जी है, प्रतम बिस्तिया आरोप से लग रहा है, प्रतीत हो रहा है, तेजन रात में भी मैं देखता हूं लेकिन मेरे साथ में तो ऐसा नहीं होता है और कभी अगर ऐसा जैसा की अभी हुआ उसके लिए मैंने कड़ी कड़ी कड़े कड़म उठाए हैं और इसके लिए उन के आपसे करवाये क्या घृत है, जोभी सिजा मिनली है साथ समय पशिए प्राइस सानाथ शेटर के गोपालपूर गाउं में एक व्यक्ति ने पती वा पतनी को गोली मार दी जिसके संबंद में प्राइस सानाथ शेटर के गोपालपूर गाउं में सिधार्द सिंग नाम के व्यक्ति ने गोपाल यादोव और उसकी पतनी डीता यादोगे उपर फायर किया है जिससे दोनों गंभी रूप से घायल हो गये आरोपी सिधार सिंग को पुलिस ने हिरासत में ले लिया है और साथ में उसके तमन्चे वाकार को भी बरामत कर लिया है दोनों गायल पती वापतनी को मेटकल कॉलिज में इलाज के लिए भरती करवाये गया है जिनकी इस्थिती अब सामाने है तहरीर मिलने पर मुकदमा दर्जकर आगे की आवश्य कारवाई की जाएगी इस संबन्ध में गुरकपूर ड्यूस से बात करते वे स्पी नौर्थ मरश कुमार अवस्ती ने कहा अब क्या हुआ पार्चित यह गया है विए जाएगे है इसे पिप्राई से ब्याड़ी मेटकलोश हैं मैंसा है नहीं मैं परशाद ठाहा है उपर ल before आज को के गला है विंड दे जिए, गला है को आज को को लोहा क्या, भाहे हा जोहा है कोछो के अिया थदे ओ्तान के प्रेडृ जड़— को ताकना दान के गलो के लिए जा है कोी भूचने की तो जुडने के घखे की तंहीं कर दोंग चरайской नर्ट हम जीब इना होना सफने कि कि इना है जाकता है नमस्कार, मेरा नाम डॉक्टर मरी शेखर है, मैं यहां CACP प्राइज पे चीखी साधिक्षा की पपर कारा रखूँ और आज हमारे हाँ करीब तीन बज़ के पटीस मिनद पे एम्बूलेंस से, एक्सवाठ अबूलेंस से मात दो बाईज है एक का नाम था प्रदी पियादो और एक कान उसकी वाइब थी रितायादो दोनों को गोली लेगी थी तो दोनों का मतब हमें टीटमेंट कर दिया प्राइज कर दिया और पट्टी एक करके सारे टीटमेंट करके उठे हमने जिलास्पिताल रेफर कर दिया है अज पिपराई स्थाना चेतर के गुपाल तुर गाउं में गुपाल यादो और उनकी पतनी रीता यादो के उपर एक सिधार्थ सिंग नामक वेक्टी ने फाइरिंग किया है जिसको मौके से ही हिरासत ने लिया गया उसके पास से जो तमंचा प्रियूप किया गया था वो भी बरामत किया गया जो जिस कार से वो आया था वो कार भी बरामत की गई गया अभी तीनों लोगों को मेडिकल कालेज शिफ्ट किया गया है बेतर देख रहक के लिए सभी की इस तेज़ प्रताप तिवारी वाएस पे सिटी कर्शन कुमार विश्णोई ने सुरज कोंडिस थे तब बाल सनरक्षन ग्रह का निरक्षन किया इस दोरान निरक्षन के दोरान जेल के कमरों की चानबीन की गई जिसमें तीन की पैड मोबाइल नसीला परदार्थ चार्जर इयर फोन का बरामत किया गया जिसमें जनपद नियादीज दोरा जाज की निर्देश दिये गया है कि बाल सनरक्षन ग्रह में यह सबी वस्तुएं कैसे प्रियोग की जाती थी जिसकी जाज कर विदिक कारवाई की चाहे की इस औसर पर एडियम सिटी विनित कुमार सिंग सहित अने लोग मौजूद रहें इस संबन में गोरगपूर नियूस से बात करते वे एस्पी सिटी कृष्ण कुमार विश्णुई ने कहा आज जन्पत गोरगपूर के जिला जद महुद है, एडियम सिटी एव मेरे द्वारा बासंपरक्शन कर गोरगपूर का रोचकने एरेक्शन किया गया और चक निरेक्षन में सभी कमरों की चान भी इन की गई एवम खुपिया सुत्रों से पता चला था कि उसमें कई प्रकार के मोबाइल प्रयोग में लाए जा रहे हैं इस तरह चापे मारी में तीन मोबाइल जिसमें दो छोटे छोटे मोबाइल बहुत मिनियाचर वर्जन के एक दो इंच के मोबाइल जो कहीं भी छुपाय जा सकते हैं इसमें पता करना बहुत जुरूरी है कि इस तरह का फोन कैसे बास इंप्रक्शन करें के अंदर तक पहुंचा उनका प्रयोग कैसे किया जा रहा था है बास इंप्रक्शन करें के जानकारी नहीं थी इस तरह की तमाम बात हैं उन सब तमाम बातों की जाच कर अगरे तरगार वई शुरूरी चित की जाए इनी के बाद मत्रा पहुंच गया जहां पर उन्होंने कृष्ण जन्मास्टमी पर लोगों को अपने हातों से खाना किलाया देर रात मुख्यमंट्री गुरकपूर पहुंचे तथा गुरक नात्म मंदिर में आयोजी तकृष्ण जन्मास्टमी कारेकरम में भाग लिया 112 मुवाइल फोन को बरामत कर मुवाइल स्वामियों को सुपूर्द किया जिसके संबंद में SP सिटे कृष्ण कुमार विश्णुई ने बताए कि गुरकपूर में गुमसुदा मुवाइल फोन टैबलेट से संबंदित आवेदिकों के IGRS वा लेकित प्रपत्रों पर तरित कारवाई ही तो सर्विलांस सेल को निर्देशित किया गया था जिसको देखते हुए कई माह पहले के गुमसुदा मुवाइल फोन टैबलेट से संबंदित IGRS लेकित प्रपत्रों के आवेदिकों के कुल 111 एंडरॉइड मुवाइल फोन जिनकी अनुमानित की मतलग भग 16, 14,847 रुपए है तथा एक टैबलेट जो कि मुक्यमन्टरी द्वारा मेधावी चात्रों को वित्रन किया गया था जो की चोरी हो गया था एक टैबलेट को बरामत किया गया है उन सभी मुवाइल स्वामियों को पुलिस लाइन में बुला कर मुवाइल को सुपूर्ट किया किया है मुवाइल स्वामि अपना खोया मुवाइल पाकर बहुत खुश हुए सभी मुवाइल स्वामियों ने गुरखपूर पुलिस की सर्विलांस टीम को धन्यवाद दिया है इस संबंध में गुरखपूर नियूस से बात करते हुए SP सिटी कृष्ण कुमार विश्णोई वा मुवाइल पाने वाले नागरिकों ने कहा प्रेंचं रॉम नाद्यार राम नाएर प्राश्प्रियतेस् यह जो कोड। प्रकाउत, गुप्ता त़्हें डाफ़ो कहाँ जाएं लग फोरल के ंदिया के ट्लस्पवन कैने? देखलने के पाने इतनी निय αποने ङसे लगांके सबता मेली ए सुपशने के सबता मिली dzisiaj मैं उन सभी लोगों को 112 लोगों को बढ़ाई देना चाहता हूं कि वो बहुत लखी हैं क्योंकि इसमें हार रोग के साथ साथ लखी विया सकता होती है और आप लोग लखी हैं कि आपको कौन वापस मिला है और गुरद्फुट पुलीस आप सभी लोगों को बहुत बहुत साथ लखी वियापित करती है कि आप लोग आए लाएं नहां पर और हमको आप जो गेजर्ट साथिक होई थे उनको वापस प्रदान करने का मौटा दिया और उम्मीद करता हूँ या आप लोग भी और अपको पुलीस के उन्जामबाच सिपाई हों और जोगों ना मैनद की उनके पती अपने पृतेगदा के आपिद करेंगे और पृतेगे रहेंगे बिंदु तिपाथे वह मौईल मिला कैसे गया गुगा था कितने दिंवार में एह हमारे लड़के का था परिच्छा देने गया था तो डीगी में रखा था तो किसी ने निकाल लिया है था कितने दिन फोगए होगा है चार माहिनफ हो गया होगा आथ कीसा लगा राख एक त्टी ज़ागरा था श्राइए बहुत अच्या लगरा है एक लेश के लिये बहुत 1 बहुत धन्य बाह aucune बड कितने दिन बार मिला ऐहक है क्ई पाई जी बढ़िया लग रहे हैं पुलिस के लिए कुछ क्रिश्ना दूबर करें तीन महिने बार यह रिजनल इस्टेडियम जाते समय सुबस्ट साढ़े चार वर बजे के करी तो जैसे हम अपने फोन से लिखा ले पने दोस्त के पास कॉल करने के लिए कि हां वह भी घर से लिख ल अगर पुलिस के लिए अगर मेरे द्वार अगर कुछ के कारने के लाक रहेगा तो हम उसके लिए सदेदद पर रहे हैं परसु राम बर्मा गोरकपर में कारे रत हूं और दुन यह मुबाइल हमारे रूम से खोया था खिड़की के रास्ते चोर चुरा लिया था जैसे यार को लेकर हिंगर में टंगे कपड़े को निकाल करके मेरे कपड़े से पैसा निकाला था और मुबाइल भी चार्ज में लगा हुआ था टेबल पर रखा हुआ था बाहर से ही ओ खिच लिया था मैं ही रूम में अकेले था तो इस संबन में मैं गोरकपुर के पुलिस को ध फेरो सारी सुबकामना देता हूं मेना टाइबलेट लग वग एक महीने क्यांदर मिल गया है कैसा लग रहा हुआ है। सर मिल गया है उसकी बहुत ज्यादा खुशी है और इसके लिए मैं गोरकपूर पुलिस को सुक्रियादा करता हूं जनपद गोरकपूर में वरिश पुलिस इतिक्सक द्वारा चलाया गए अभिहान के अनुक्रम में जिसमें विभिन लोगों द्वारा समय समय पर अपने खोई हुए फोन एवम गैजेट्स दूसरे इलेट्टोनिक गैजेट्स का विवरा दिया गया था सरुलांज सेल को स्रुलांज सेल ने प्रभारी स्रुलांज के माध्यम से अच्छी तुरित कारवाई करते हुए आज करीबन साड़े सोला लाख रुपे के कीमत के 111 एंड्रोइड गैजेट्स जिसमें एक मानने मुख्यमुंतरी जी द्वारा अलाभारती को दिया गया एक टेबलेट एक व वीवो, वन प्लस, रेड्मी, इस तरह की सैमसंग, इस तरह की तमाम कंपनियों के अच्छे-च्छे स्मार्ट फॉन्स जो लोगों से यहां तो छीने गए थे, यहां फिर खो गए थे, उनको आज वापस देने की कारवाई गोरपूर प्लिस द्वारा की जा रही है, इसमें अब वक्त उचलाएक छोटे से ब्रेक का प्रेक पे जाने से पहले एक निजर सुद्खियों पर गोरपूर न्यूज के सर्प्रायो जख है मटकू मंगलम टावर गोलगर गोरपूर एक महिला डॉक्टर ने मरीज के डिलिवरी के नाम पर परिचनों से लिया 7000 रुपया घूस वीडियो हुआ वाइरल मामला जिला महिला चिकिस साले का जिला महिला चिकिस साले के प्रमु गोपालपूर गाउं में एक व्यक्ति ने पती वा पतनी को मारी गोली मामला पर प्राइस थाना च्छेत्र का मौकी पर पहुची पुलेस ने आरोपी व्यक्ति को लिया हिरासत में खट्ना में प्रियोक तमन्चा वकार किया बरामद स्पी नौट ने कहा घायलों को इलाज के लिए मेटल कॉलेज में करवाए गया है भरती तहरीर मिलने के बाद की जाएगी आदिकी कारवाही सूरज कुंड इसत बाल सनक्षन ग्रेह का जनपद नियाएधीस वा एसपी सिटी ने किया निरक्षन कमरों के लिए तलासी तलाशी में पाए गए मोवाईल, चार्जर, कडा, नशीला, प्रदार्थ, जनपद नियाएधीस ने जाच के दिया निर्देश मुक्यमंट्रियों की आदित नात ने गुरिक नात मंदिर में गायों को गुरवा चनाखिला कर किया प्यार वा दुलार एक ग्यारा बजे लखनों के लिए हुए रवाना सर्विलांस सेल की टीम ने खोए हुए 16 लाक रुपए के 111 स्मार्टफोन वा एक टेबलेट को किया बरामद स्पी सिटी कृष्ण कुमार विश्णोई की मौजूदगी में पुलिस लाइन में मोबाइल स्वामियों को उनका मोबाइल किया गया सुपुर्द खोया हुआ मोबाइल पाकर लोगों ने गुरकपुर सर्विलांस स्टीम को दिया धन्यवाद बासगाओ तहसील पर सीडियो संजे कुमार मीना की अदेक्स्ता में जनपदिस्तर ये तहसील समधान दिवसका किया गया आयोजन सीडियों ने पांच प्राइमे स्कूलों का भी किया निरक्शन कहा एक सब्ता के अंदर सभी मामलों के निस्तारण की दिये गए है नर्देश आजादी की पच्छेतरवे अमरित महस्तों के तहत गुलकपूर एर फोर्स स्टेशन द्वारा रामकरताल स्थित नौका विहार के जेती पर सुनली शाम के तहत एर फोर्स मुजिकल बैंड ने बांधा शमा माहिलाओं और बच्छों ने जम कर मुजिकल बैंड का उठाया लुफ्त कहा देशबक्ती गाने के साथ लोगों को जागरू कर रही है एर फोर्स मुजिकल बैंड जनप्रत में एक इनीजी होटल में भोजपूरी महस्तों का किया गया आयजन मुक अतिती शीव परताब शुकला ने कहा भोजपूरी को अनसुची में सामिल करने के लिए भारसरकार से करेंगे मांग भोजपूरी यूपी वा बिहार में सबसे जादा बोली जाने वाली है संपूर तहसिल समधान दिवस SGM सदर कुलदीप मीना के देख्सता में हुआ साकुसल संपन ये कहा अधिकतर मामले भूमी विवाद वा पुलिस विवाद से आये संबंदित मामलों के निस्तारण के लिए संबंदित अधिकारी को दिये गए है निर्देश महायोगी बाबा लोकनाथ सेवा समीती दौरः दुरखऴणी प्रांगन में त्र्काल दर्सी महायोगी बाबा लोकनाथ का हरस्वल्लास के साथ मनाए गया जनमोस सौक कहा भकतों से बाबा कहते थी जब तुम्हें कोई कस्च हो तो मुझे स्मरन करो मैं उसे करूँगा और जन्पर्द में कल तक बारिस के लिए बना रहेगा मांसून गरज के साथ होगी चिटपुट बारिस जला अब दविशे सग्य गौतम गुपता ने दी जानकारी पेगस निसान गौरणपुर का एक मात्र निशान डस्टन का exclusive शोरूम और वर्क्शॉप जी हाँ सही सुना आपने जिन गाड़ियों के खरीदने के लिए या सर्विसिंग के लिए आपको गौरणपुर से बाहर जाना पड़ता था अब पेगस निशान लाए हैं ये सारी सुविधाएं एक ही छट के नीचे पेगस निशान सेल्स सर्विसेस एन स्पेर्स भारत पेट्रोलियम के अपोजिट नौसर गौरणपुर हमारी तरफ से विसेस ओफर निसान डस्टन गाड़ी की खरीर पर फ्री इंसुरेंस कंडिशन्स अपलाई अजन्स अजन्स अपलाई लाए है विसे ऊपर मैըा स्टने पोजEraces णिल्स्टन दखरेंस के करी भारी टीमेशे हैं अंग अंग कर दो कर दो झाल झाल रोयल लोगों की रोयल परशन रे रोयल चाय पटको मंगलम टावर गोल घर के यहाँ कपड़े खरीदे भी सिल्वाई भी और ड्रैकलीन भी करमाएं दोगी ड्रैकलीन पर एक कपड़ा मुख्त, फ्री होम डिलेवरी और पिकप के लिए कॉल करें 9044663300 प्रेक के बाद आपका स्वागत है जिन पर दिस्तरिये तहसील समधान दिवस के औसर पर सीडियो संजे कुमार मीना ने बाजगों तहसील पर लोगों की समस्याओं को सुना साथ ही पाँच प्राइमरी स्कूलों का निरक्षिन भी किया जिसके संबंद में सीडियो संजे कुमार मीना ने बताया कि तहसील दिवस पर अधिकतर मामले जमीन पर कबजा, खेत कबजा को लेकर राजस्वे भाग से आए संबंदित राजस्वे इंस्पेक्टर लेकपाल और संबंदित थाने के SI और SHO को निदेशित किया गया है कि गुर्वत्ता पूर्ण मामले को एक सब्ता के अंदर निस्तारन किया जाए उन्होंने कहा कि कुल मामले 40 से 50 के बीच आए उन्होंने बताया कि इसके साथ ही पांच विद्याले का निरक्षन किया गया जिसमें दो विद्याले बांसकाओं ब्लॉक एक विद्याले कॉडिराम ब्लॉक और दो पिप्रॉली ब्लॉक के थे निरक्षन का उद्दीश है किस प्रकार से बच्चों को सिक्षा प्रदान की जा रही है निरक्षन की दोरान पांचों विद्यालेओं पर किसी प्रकार की कमी नहीं दिखाए दी इस संबंग में गुरकपुर्णियों से बात करते वे सीडियो संजे कुमार मीना ने कहा बात के में है याहिए भी पाइंच विद रिक्षण किए गया जिसमें तीन व दीले। बासगाओं के एक कालीरान के लिगक नेपकी प्रशक लॉक्वल्स सब्सक्राइब अट zu Pir Vai Next लोग सह स्कंद्ध में उपस्ताइब नहीं नहीं तो उसके समर्म मैं इसनक्राइब पांचों जगे टीचर्स प्रिजेंट थे अगर कोई अपसेंट था तो अवकाश लेने के बाद ही अपसेंट था गुणवत्ता पर विशेश रूप से इसमें फोकस किया गया था कि गुणवत्ता पूर्ण यदि शिक्षा प्रदान की जाएगी तब ही देश का विश्य जो ह अधिकतर मामले राजस से संबंदित थे जिसमें चकरोड की पहमाईश हो गया केट की पहमाईश हो गया केट पर कबजा हो गया उस तरीके के मामले थे जिसमें संबंदित राजस जो इंस्पेक्टर रेविनिंस इंस्पेक्टर जिसको हम कानून को कहते हैं ततलिक पाल और यदि कब्जे संबंदित थे तो संबंदित थाने के S.I. और S.H.ो को निदेशित किया गया है कि गुनवत्ता पूर्ग निस्तारण कर एक सब्ता में आक्या उपलब्द करा है देखे जो कुल लगबग वहाँ पे 40 से 50 के बीच में मामले आई थे जिसमें से सबी में देशित किया गया मौके पे किसी मामले का निस्तारण नहीं हो पाए था आजादी की 75 अमरित महस्तों के तहत गुरकपूर एर फोर्स स्टेशन दोरा रामगरताल इस्तित नौकायन के जिट्टी पर सुरीली शाम म्यूजिकल बैंड करेकरम का आयूजन किया गया जिसके मुखी अतिती गुरकपूर एर फोर्स स्टेशन के एर आफिसर कमांडिंग एर कोमोडोर अनीश अगरवाल विसस्ट सेवा मेडल रहें आपको बता दे कि इस सुरीली शाम को देखने के लिए लोगों की भीर लगी रही और वहाँ पर आई महलाया और बच्चों ने जम कर मुजिकल बैंड का लुफट उठाया और बैंड के साथ भारत माता की जैका नारा लगता रहा जिसके संबन्द में एर फोर्स स्टेशन पियारो एस वेंकटेश प्रभू ने बताया कि आजादी के अमित महस्टो के तहत रामगरताल इस्टित नौका विहार पर एर फोर्स स्टेशन द्वारा सुरीली शाम का आयोजिन किया गया है शाम में एर फोर्स मुजिकल बैंड गुरकपूर की जनता को अपना परफॉर्म्स दिखा रहे हैं उन्होंने कहा कि एर फोर्स बैंड नेशनल अस्तर पर पर परफॉर्म कर चुकी है और आज देजबक्ती गाने के साथ लोगों को जागरु कर रही है इस समद में गुरकपूर नियों से बात करते हुए दर्शक अधिती एवं एर फोर्स स्टेशन के पी आरो एस वैंके तेश प्रभू ने कहा स्टेशन के के देञे का प्रेहर बत्षी मैंने मिलेफ। भराइस। आरो एस्टतेशन के कर दिए वे खुझा सूजी ऑडिने हो अधिक्ट रिपाइड दीज अजिए जविए, फवीक्ति अच्जी सूजी शजिए ठास्ट विए जविए। जेए। एट दोराइविज तास्धिव हैसी टोराइव and fought against the British era to attain freedom for these nations whose contribution towards the freedom struggle is precious, indispensable and truly inspiring. The list of these great men is endless but to name Purf Firak Ghorakpuri, the world-renowned Hindi novelist Premchand and famously known as the Gandhi of Purwanchand The ban in Indian Air Force is to enliven the spirit of the marching contingent and strengthen the mood and help the soldiers in promoting pride. And term 1944 with one officer and 47 airmen under the order of Wing Commander Bola and subsequently the ban moved to Ambala 1946 and thereafter the ban was shifted to Jalahali East, Bangalore in 1947. भागवद गीता के 11 अध्याय से लिया गया है जिसे भगवान श्री कृष्ण ने माभारत के महान युद्ध के दौरान कुरुक्षेत्र के युद्ध के मैदान पर अर्जुप को प्रवचन दिया था. बहुत गर्व के साथ इस आदर्श बाट्के को हम अपने दिल में बसाये हुए हैं. हम अपने परों को और चौड़ा करके अधिक से अधिक उचाई तक बढ़ते हुए और अपनी सीमाओं को पुनह परिभाशित करते हुए हम अपने सभी कारेयों में इस दिव्वपाठ को प्रतिबिम्विप करते हैं. हासिल किया गया हर मील का पत्थर हमें और उचा उठने की प्रेणा देता है. हमारे देश के स्वतंतरता दिवसका स्मर्नोच सव अपने 75 वर्ष पर स्वतंतरता आंदोलन और उन वीर पुर्षों को याद करता है जिन्होंने देश की स्वतंतरता प्राप्ती के लिए अपन इवं प्रेणा दायक है। इन में से कुछ क्रांतिकारी राम प्रसाद बिस्मिल, बाबु बंधु सिंग, उर्दु के लेखक रघुपती सहाय उर्फ विराप गोरखपुरी, उपन्या समराथ गणपतराय उर्फ प्रेमचन, बाबा रागव दास अर्थात पूरवांचल के गांगी। ये कुछ आविस्मर्णिय उधारण है। जैसा कि हम इस आजादी का अमरित महोचसव मना रहे हैं, इसी क्रम में नमबर चार वायू सेना बैंड एक संगीत कारेक्रम करने के लिए मंच पर उपस्तित है। बायू सेना में यह बैंड मार्चिंग दल की भावना को जीवन्त करने, उनकी मनोदशा को मजबूत करने और सैनिकों में गर्व एवं सोहार्थ को बढ़ाने में मदद करने तथा हमारे देश के विभिन हिस्सों में, विभिन अवसरों पर आयोजित होने वाले समाहरों में भाग लेने के लिए है। पूर बायू सेना बैंड का गठन वर्ष 1963 में कानपूर में किया गया और बाद में इसे अलाहाबाद स्थानांतरित कर दिया गया। इस बैंड में। बैरियर से शुरू करते हैं। इस दून की रचना। करते हैं। ऊंसमा। इस का इस वाले से लुष पिस्या से अलाहाब। कर दो कर दो कर दो कर दो अध तो आदिमिक वह ए वा मुपनी पैस जसे निसा टार्षिप इसका कि अरुश इस लिए कि अरुट इसका टूम्ट टूमियोर्ड लीज एंग जटलम्न वीज के अरूम है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि हो कि एंबे सुभ दिखाः क कि ऑंब infra हम एंबादेट कि नाम क कि सुभ जबाँ थन Saul जा प्रीजुटी नॉटी सोंस, एक बडिक एक टिप्तिज इन वर्साटिल रड़िश्ट फॉटी पीस कर दो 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 हर यों, हर यों, यह नहुता लग एक मामल है, और लाजाई कि पाना देरा, जो मारत देश मेरा, जो मारत देश मेरा हरु झाल, को हर तेरा, जो मेरा थ Moyना देश मेरा का जो मेरा हुत हिरा जो मारत देश मेरा, जो मेरा हुता तो Р Сेयल बाद बादेट लोलह जया है कि अथा है कि अच्ट है, वे तर लोलह सेे कि अरादेटेट लेख लेखने कि अच्ट में गुता जाए्न कि अजडमी कि अच्ट मेंताफी विलेट रादेटिन जोराइव कि नाजना कि कर्या है, कि वनलु दिए निपक सामय है है एक मुझे भीनिसक्तलिक फेरीने ज़िए है प्लियों है लोराइवल नरीवतर्म प्रिंद्द है सी, दोगास सीAgारीण थोस्तूरीड टोराइव है मिभुट म२ंग हो ए crafts लुटख होगी है की को एक्राज्ण müsste इन एक हैाः। quello ऍर छॉष एक हैं। एक टाम में एक हैं। की कि और एक हैं दम धो आट ses दो इस दो आटी की जा काई सब आटी रमलब धो टेमानी तव एकाई 거는 Yakउज्ज में ली पילड़ हैं and struggle and start towards our country, which is commonly known as Patriotism. Patriotism is not only a feeling, but Patriotism is a thing which can be shown in our activities and day-to-day dive, which we do. मेरा नाम अधीजी है और मैं शक्षा नाभी की छातर हूँ. Thank you very much. मेरे फादर भी एरफोस में है, तो मैं यहाँ पर आई हूँ. तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है यह रेखके. इंडिया के अड़िसरी के प्रूबर आजादी का अमृत महुतसव के लिए के अड़िसरी के अड़िसरी के लिए परफॉर्म कर रहे हैं. जनपद में एक निजी होटल में भोजपूरी महुतसो का आयोजन किया गया, जिसमें मुकहतिती के रूप में पहुँचे राजसवास सांसद शियूपरताब शुकला ने कारिकरम का शुभारम किया जिसके समन्द में राजसबा सांसाज शियुपरताप शुकला ने बताया कि देश में तरह तरह के लोग निवास करते हैं और अलग अलग तरह की भाशा का परियोग करते हैं जिसमें से एक भाशा भोशपूरी है जो कि हमारे यूपी व बिहार में सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाशा है जिसको मानेता देने के लिए संसद में भी आवाद उठा चुका हूँ लेकिन बहुत से लोग भोशपूरी पर ध्यान नहीं देते हैं भारत सरकार को भोशपूरी को अनसुची में शामिल करने के लिए परियास करना चाहिए क्योंकि जो सबसे कम बोली जाने वाली भाशा है उसको भी अनसुची में शामिल किया गया है इसलिए सरकार से मांग करता हूँ कि भोशपूरी को भी अनसुची में शामिल किया जाए इस समंद में गुरकपूर नियूस से बात करते हुए राज सबासांसत शीव परताब शुकला ने कहा सम्मान प्रदान कहिले में संपूर यायावली परिवार गौरत यानुपूति करतबानी मंचे पे किरावर मंचे पे आई उस्तो कि आज की काटकम में उपस्तित आज की काटकम के अधर्च वरिस्त पत्रकार स्रिमान देरन पांडे जी स्रिमान देरन पांडे जी प्रिय श्रमडी जी गौरत पूर नकर दिकम कि महापौक पूर्च में एक सफुल काम कारकार पूरा करने वाली दाक्टर श्रमडी श्रत्या पांडे जी दे जी गौरत इस तर्च वरिवार से दिकमें शवी श्रमाने जी पत्रकार मित्रों छायकार मित्रों तथा उपस्थे के शम्माने जी हमरे सहर में कारकम चलता तो रहे ताम में पूरा चाहिए अक्राव लेकिन अवार में यूरी पर कि हमें पांच बजे लत्रूंगे कारकम चलता जोने में गई यह हुए एन्यते हम आप सभी लोगन से शमाचा चाहता कि शुदी गोश्पूरी बार एन्यते हम अपने पूरा वक्त के गोश्पूरी इंदिए चाहते हैं आज यह उदोश्पूरा होगा है सही कात्रा नहीं की हैं बोश्पूरी में बात पेड़े में हमन क्या तोड़े राई है या सर्माई है हम मारीशस भी गई बाती सुरिणाम भी गई बाती और जगोव गई बाती मारीशस जैसे देश में वहा के राश्पूरासा बोलपूरी है हम हिंदोस्तान में होगे पुजितने वहाँ बाते हैं चयायओं के राश्पती बाते हैं कि आबने दूशरे नस्रिफा के रूप में बहुत भूरी है लोग अंग्रेजी होगा है लेकिन अंग्रेजी इंहां कि इसरे भासा के रूप में हम यां सर्माइदें हमेने अकर सर्माइदें हम मंग के जो नीत नीयंता लोग बाटे ला उस भी नीत नीयंता लोग सुरू से भासा के भी ओप से जोड़ दे लेगा दें और वो भासा से ओप से जोड़ दे के परणार का भर्य यहां प्रांद बदन वो भासा या दार पर बदने कि आज हिंदी जैसे भासा के राश्ट भासा बनावल जाया एकर कितना भी प्रयत्ता प्रियने नहीं संभाव है तुरू में हमनों जानते लिए कि हिंदी हमार राश्ट भासा है बाद में पता का लगल हिंदी राश्ट भासा नहीं है बल्कि हिंदी कामकाजी भासा है सासन के काम हिंदी में हो सकाला, लेकिन हिंदी राज के भासा नहीं है, पर अंपरा टूप, हर सबें टूपे ले, अजय से उदे जी ने अपने कविता, जो ने लिखने रहा है, आज उस कविता को पूरी तोर पर नकार, ने काम अगर कि उदे कर जा कर जा कर जा, तो यहाँ, सत्या पाणे वाकिने, तो सत्या पांडे, यह से नगर के प्रथम नागई के रिदा है, अभी जामा त्रिपाठी को बूला करके हमने काया कि आओ जरा दीप्रजन करो, यह लाते, अब बदलाओ आईडबा, अब बदलाओ आईडबा तो, कर देखे, मैंने भोजपूरी के हासा को मान्यता दे जाया, इसके लिए संसद में भी विशय उठाये, लेकिन कुल में लाकर के हम सभी लोग खुद भोजपूरी उपर द्यान नहीं देते हैं, मुझे लगता कि कम सकम भोजपूरी को अनुशूची में सम्मलित करने के बार सरकार प्रेयतन कर आए, अनुशूची में सम्मलित किया गया है, मैथिली को भी सम्मलित किया गया है, तो मुझे लगता है कि इस पर काम करना चाहिए, और या अवरी भोजपूरी महोस्ता को इसके लिए धन्यबाद देता हूं, बधाई देता हूं, कि उन्हों ने एक प्र यह वीशेस तोर पर होना चाहिए, कारगर साबित हो रहा है, लोगों की समस्याओं का समाधान हो रहा है, इस समंद में गुरकपूर नीज़ से बात करते हुए, SDM सदर कुलदीप मीडा ने कहा, कार बहुत वाँ जाई भात लो, कि उन्हों समाधान हुत。 कि देता हुए, एक उन्हों, कि भात्री गचान है, लोगे भी होना हूं, कि उन्होंसे थेपाद। हैंसे ढे सिए rating से चाहिदान केमिठान विज टारी हो जो एंदर है करी को मैं जो है करी नापी लेता है एिए पर जिन से आफ हैं, और हाँ लगाज़ आसाइओंग, फ़ार पात शाहिं आप है तो है। तब ब्रवा करता हैं वसा आपको कहें दिजा कर देखों, बेकर के पामाईश कर देखों, आपको कहें देखों अधिकतर मामले थाना और पुले संबंदित हैं, परन्तु आज क्योंकि जन्माष्ट में थी और राथ में बनाई गई हैं, इसलिए ज्यादा फर्यादी नहीं आये हैं अभी तक 15 फर्यादी के करीब हमें आज तैसिल दिवस में शिकायते मिली हैं तैसिल दिवस में जो समय से में मिलती हैं, उसमें अधिकतर मामले जो कि सिविल नयाले या नयालो में डिस्पूटेट नहीं होते हैं में अधिकतर का समाधान हो जाता है और जिस क्योंकि आई जी आरेस और अन्या प्रणाली की रेटिंग से भी देखा जा सकता है महायोगी बाबा लोकनात सेवा समीती द्वारा दुर्गाबाडी प्रांगण में तिरकाल दर्शी महायोगी बाबा लोकनात का जनमोस्तो हर्शोल लास के साथ मनाया गया जिसके सम्मन में पार्थो चटरजी ने बताया कि बाबा लोकनाथ का जन्म 1703 इस्वी में जन्मास्टमी के दिन बंगाल के कच्वा गाउं में हुआ था 11 वर्ष की अलपावस्ता में उपनें संसकार के बाद महायोगी लोकनाथ अपने गुरू भगवान गाउंगली के साथ सन्यास लेने के बाद घर छोड़ दिये उन्होंने विबिन तीर तस्तल का भरमड करते हुए जनारदन किया और किरिया योग एवम हट योग की शिचाली उन्होंने 40 वर्षों तक हिमाले परवत की कंदरा में तपस्या किया तथा दिविग्यान प्रात करने के बाद बाबा लोकनाथ पैदल ही योरोप, मक्का, मदीना, काबुल, अफगानिस्तान, रूस आधी देशों का भरमड किये उन्होंने कहा कि बाबा लोकनाथ कहते थे क जब तुम्हें कोई कष्ट हो तो मुझे अस्मरड करो, मैं उसे दूर करूँगा, इस उसर पर दीपक शकरवर्ती, डाक्टर रामना चटर जी, परेशना चटर जी, अजय चटर जी, श्यामली चटर जी, निवीदेता चटर जी, जेन चटर जी, रचना सहित आनलोग उपस इस समन्द में गुरकपून ने उससे बात करते हुए पार्थो चटर जी ने कहा मेरा नाम पार्थो चटर जी, ये लोकनात बाबा का जन्म उच्सो मनाई आता है, हर साल मनाई आता है वास्तो में लोकनात बाबा का जन्म, स्री किष्ण जन्मास्टिमी के दिन ही हुआ था लेकिन बेवस्ता की साबसे लोग सब जन्मास्टिमी में ब्यास्टिमी में बियस्तर आते हैं, इसलिए उसको एक दिन बाद यहां बेवस्ता करते हैं इसमास्टिमी के दिन ही बंगाल के कचुआ गाउं में हुआ था 11 वर्ष की ही अलप आवस्था में उनका उपनियन संस्कार हो गया और उपनियन संस्कार के बाद बाबा लोकनात अपने गुरु भगवान गांगुली के साथ सन्यास लेने के लिए घर त्याग दिया उसके बाद वो इसी तरह पूरे देश में भ्रमण करते रहे पहाडों में भ्रमण करते रहे तीर सिसल का भ्रमण करते वे ग्यान अरजन किया और योग की सिक्षाली फिर चालीस वरसों के बाद वो हमाले परवत की कंदराओं में जाके उन्होंने तपस्या किया दिव्य ग्यान प्राप्त किया और विदेसों में भी विदेसों में भी गए जैसे अफगानिस्तान, रूस, मक्का, मदीना, काबूल इत्यादी इंदेसों का भ्रमण किया और उसके बाद अपने गाहों को लोट आए लोट आने के बाद वो जन कल्यान के कारियों में लग गए और सन 1890 में बाबा लोकनात अपनी काया को त्याक कर अमर लोग को प्रस्थान कर गए जिला आपदा विशेशक गौतम गुपता ने मौसम पर कहा कि मौसम विभाग के अनुसार कल तक मानसून बना रहेगा और कुछ जगहों पर गरच के साथ छीटे पड़ेंगे और कुछ जगहों पर हल्की बारिश होगी उन्होंने बताया कि अगले दो दिनों तक बारिश होने की संभावना होगी तथा जन्पद में हुई बारिश को मापा जा रहा है अभी तक कहीं से भी कोई जन्हानी की शिकायत नहीं प्राप्त हुई है इस सम्मन में गौरगपूर नेउस से बात करते हुए जिला आप दाविशे शक गौतम गुपता ने कहा देखें जो हमें कल रिपोर्ट पराप्त हुई थी इंडियन मेटरोलोजिकल डिपार्टमेंट से उसके अनुसार अभी आगामी बतब कल और आज और एक आदा दिन और इस तरह के मौनसून की संभावना उनके दोरा व्यक्त की गई है कुछ जगों पे गरज के साथ चीटे पड़ेंगे कुछ जगों पे अलकी वर्षा होगी तो इस तरीकी की सुचना इंडियन मेटरोलोजिकल डिपार्टमेंट दोरा दी गई है अगले काद दो दिनों तक इसकी संभावना वेक्त की गई है और अभी इसको रेगुलर दी वाच भी किया जा रहा है कि कितने रेंफॉल हो रहा है तो असील वाइस उसको पूरा मॉनिटर किया जा रहा है जिसके आधार पर जो एवरेज रेंफॉल है उसको और जो एक्च्वल रेंफॉल है उसके आधार पर आगी की कारवाई की जा सके जनहानी की कोई सुचना प्रापत नहीं है आज के लिए बस इतना ही जाने से पहले एक नदर हेडलाइन पर गोरकपूर न्यूज के सर्प्रायो जख है मटकू मंगलम टावर गोल घर गोरकपूर एक महिला डॉक्टर ने मरीज के डिलेवरी के नाम पर परिचनों से लिया साथ हजार रुपया घूस वीडियो हुआ वाइरल मामला जिला महिला चिकिस साले का प्रमु का दिक्षक ने कहा वीडियो का लिया गया है संग्यान महिला डॉक्टर पर कारवाई के लिए शासन को लिखा गया है पत्र मांगा गया है स्पस्ट्रिकरन जबकि ओटी स्टाफ पर कारवाई पर हुए मौन गोपालपूर गाउं में एक व्यक्ति ने पती वा पत्नी को मारी गोली मामला पे प्राइस थाना च्छेत्रिका मौकी पर पहुची पुलेस ने आरोपी व्यक्ति को लिया हिरासत में खट्टा में प्रियों के तमन्चा वकार किया बरामद एसपी नौट ने कहा गायलों को इलाज के लिए मेटल कॉलेज में करवाय गया है भरती तहरीर मिलने के बाद की जाएगी आदिकी कारवाही सूरज कुंड इसत बाल सनक्षन ग्रेह का जनपद नियाएधीस वा एसपी सिटी ने किया निरक्षन कमरों के लिए तलासी तलाशी में पाये गए मोवाईल, चार्जर, कडा, नशीला, प्रदार्थ, जनपद नियाएधीस ने जाच के दिया निरदेश मुक्यमंट्रियों की आदित नात ने गुरिक नात मंदिर में गायों को गुरवा चनाख इलाकर किया प्यारवा दुलार एक ग्यारा बजे लखनों के लिए हुए रवाना सर्विलांस सेल की टीम ने खोए हुए 16 लाक रुपए के 111 स्मार्टफोन वा एक टेबलेट को किया बरामद स्पी सिटी कृष्ण कुमार विश्णोई की मौजूदगी में पुलिस लाइन में मोबाइल स्वामियों को उनका मोबाइल किया गया सुपुर्द खोया हुआ मोबाइल पाकर लोगों ने गुरखपुर सर्विलांस स्टीम को दिया धन्यवाद बासगाओ तहसील पर सीडियो संजे कुमार मीना की अदेक्स्ता में जनपदिस्तर ये तहसील समधान दिवसका किया गया आयोजन सीडियों ने पाँच प्राइमे स्कूलों का भी किया निरक्शन कहा एक सब्ता के अंदर सभी मामलों के निस्तारण की दिये गए है नर्देश आजादी की पच्छे तरवे अमरित महस्तों के तहत गुलकपूर एर फोर्स स्टेशन द्वारा रामकरताल स्थित नौका विहार के जेत्टी पर सुनली शाम के तहत एर फोर्स मुजिकल बैंड ने बांधा शमा माहिलाओं और बच्छों ने जम कर मुजिकल बैंड का उठाया लुफ्त कहा देशबक्ती गाने के साथ लोगों को जागरू कर रही है एर फोर्स मुजिकल बैंड जनप्रत में एक इनीजी होटल में भोजबूरी मौस्टो का किया गया ऐजजयनमुक अतीतीशी और प्रताब शुक्ला ने कहा भोजबूरी को अनसुचि में सामिल करने के लिए भारे सरकार से करेंगे मांग भोश्पूरी यूपी वा बिहार में सबसे जादा बोली जाने वाली है भाशा संपूर तेहसिल समधान दिवस SGM सदर कुलदीप मीना के देख्सता में हुआ साकुसल संपन ये कहा अधिकतर मामले भूमी विवाद वा पुलिस स्विवाद से आये संबंदित मामलों के निस्तारण के लिए संबंदित अधिकारी को दिये गए है निर्देश महायोगी बाबा लोगनाथ सेवा समिती द्वरह दुरगवारी प्रांगण में तिकाल दर्सी महायोगी बाबा लोगनाथ का हर्सुलास के साथ मनाए गए जनमों सौक कहा भगतों से बाबा कहते थी जब तुम्हे कोई कस्च हो तो मुझे स्मरण करो मैं उस्से करूँगा और जन्पिद में कल तक बारिस के लिए बना रहेगा मांसून गरज के साथ होगी चिटपुट बारिस जला अब दविशे संगे गौतम गुपता ने दी जानकारी अब मुझे इजादत दीजिए नमस्कार